Hello everyone, hi, say hi Satvik, hi, say hi Tanishka.
Hi. Hi.
So hello everyone, आज हम आए हैं हम आए हैं jusgar रिसोर्ट। ये है Holiday आए हैं हम, और jusgar रिसोर्ट हमारा है, ये कोटद्वार से थोड़ा आगे पड़ता है और Lansdowne से थोड़ा पहले है।
Holiday.
एग्जैक्ट लोकेशन जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो हम बेसिकली वैसे यहाँ पे कल आए थे, लेकिन कल हमने थोड़ा रेस्ट किया और अभी यहाँ सुबह के आठ साढ़े आठ बज रहे हैं। हम सब नहा धो के तैयार हो गए हैं और सबका यहाँ थोड़ा सा फ़ोटो सेशन चल रहा है। तो आज की वीडियो में आपको यहाँ की सारी डिस्क्रिप्शन मिलेगी, ये कहाँ पे लोकेट है, क्या यहाँ का प्राइजेज़ है, कैसे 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 यहाँ के रूम्स हैं और यहाँ पे क्या क्या है करने के लिए, आप बेसिकली यहाँ कितने दिन स्पेंड कर सकते हैं, और इसका सारा रिव्यू है जो मैं देने वाली हूँ।
यहाँ पर भी उधर मैं दिला रही हूँ।
तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये है jusgar रिसोर्ट जो कि कोटद्वार दुगड्डा में पड़ता है। ये Lansdowne से पहले है और एन सी आर से इसका रास्ता जो है वो बाय कार छः घंटे का है और यहाँ का जो चेक इन टाइम है वो बारह बजे का है। तो हम लोग यहाँ पे फ्राइडे मॉर्निंग पाँच बजे गाज़ियाबाद से निकले थे और बारह साढ़े बारह तक हम यहाँ पहुँच गए थे। हमने बीच में एक स्टॉप लिया ब्रेकफास्ट के लिए, आधा एक घंटा वहाँ स्पेंड किया। तो ये बहुत ही अच्छा रिसोर्ट है, आप देख सकते हैं इसमें डोम्स बने हुए हैं जो इनकी मेन अट्रैक्शन है। और यहाँ पे बहुत ही शांति है, nature बहुत अच्छा है। मतलब यहाँ पे हर वक्त आपको पंछियों की आवाज़, मोरों की आवाज़ सुनाई देती है। ये जो हैं इनके डोम्स के रूम हैं। यहाँ पे एक बेड लगा हुआ है, लेकिन अगर आप फैमिली के साथ हैं, लाइक आपके साथ बच्चे हैं, तो ये रूम जो है वो थोड़ा सा छोटा पड़ता है क्योंकि आपको एक्स्ट्रा बेडिंग लेनी पड़ती है उसके लिए। तो उसके लिए आपको नीचे गद्दे मिलते हैं, तो स्पेस जो है रूम में थोड़ा सा कम हो जाता है। फैमिली के लिए इनके पास प्रीमियम रूम्स भी हैं जो थोड़े बड़े हैं, जिसमें दो डबल बेड होते हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। बट वो जो है वो डोम्स में नहीं है, वो नॉर्मल रूम्स हैं। बट डोम्स काफ़ी अच्छे हैं, व्यू भी बहुत अच्छा है इसका। और इसकी जो कॉस्टिंग है वो approx five thousand to five thousand five hundred के आसपास पड़ती है। वो आपकी जैसी डील होती है वो अकॉर्डिंग टू you आप कैसे डील करते हैं। ये जो है ये इनका प्रीमियम फैमिली रूम है। ऐसे रूम इनके पास छोटे भी हैं, सिंगल वाले जो डोम्स में नहीं है, वो थोड़े सस्ते पड़ते हैं, ढाई तीन हज़ार का है। ये जो है ये इनका प्रीमियम रूम है, इसमें दो डबल बेड लगे हुए हैं, तो आपके साथ बच्चे हैं तो बहुत अच्छा है। और इसका जो व्यू है वो बहुत अच्छा है, इससे आपको बाहर के पूरे पहाड़ नज़र आते हैं और यहीं से आपको सनराइज़ भी दिख जाता है। यहाँ से एग्जैक्ट सनराइज़ होता है मॉर्निंग में पाँच बजे, तो बहुत अच्छा व्यू रहता है। और रूम अच्छे क्लीन है, खाना भी यहाँ का अच्छा है, रूम सर्विस भी ठीक है। आ, यहाँ पे टीवी नहीं है बिल्कुल भी, बट हाँ नेटवर्क यहाँ पे आता है और ज़्यादा यहाँ जियो और एयरटेल का ही नेटवर्क मिलता है। ये इन्होंने यहाँ पे इस तरीके से रूम में बालकनी दे रखी है, बट इस बालकनी में इन्होंने अभी नीचे कुछ लगाया नहीं है, तो हो सकता है इनका फ्यूचर प्लान हो, बट फ़िलहाल के लिए नहीं है। होता तो बहुत अच्छा होता, क्योंकि बहुत आप बैठ के चाय वाय पी सकते हैं, तो काफ़ी अच्छा व्यू आता है वहाँ से।
ये इनका रेस्टोरेंट है, यहाँ पे ब्रेकफास्ट, डिनर, लंच सब होता है। और ये ऊपर का भी अंडर कंस्ट्रक्शन है, ये एरिया अभी बंद है। और ये यहाँ से ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे भी कुछ इन्होंने रूम्स बना रखे हैं। बेसिकली इनके डोम्स उधर हैं और जो फैमिली रूम्स वगैरह है वो यहाँ है। तो अगर आप किड्स और बच्चों के साथ आ रहे हो तो आप फैमिली रूम ही प्रेफर कीजिएगा, क्योंकि डोम्स जो है वो थोड़े छोटे हैं। और ये यहाँ पे ऊपर भी कुछ कंस्ट्रक्शन चल रहा है काफ़ी टाइम से, I think carry on नहीं है, बंद है। तो ये इनका एरिया है। तो ये दो एरिया ये हो गए, एक ये रेस्टोरेंट हो गया और इधर इनके डोम्स हैं। मैं अभी बिल्कुल सेंटर में खड़ी हूँ। ये डोम्स हैं इनके, ये पार्किंग है। और ये यहीं से जहाँ पे ये आप एक बंदे को देख रहे हैं जाते हुए, यहाँ से नीचे जाएंगे तो यहाँ पे इनका एक्टिविटी का जोन है। वो भी कुछ इतना बड़ा नहीं है जितना मुझे एक्सपेक्टेशन थी। पे जाते हैं यहाँ पे इनका जो है वो है एक्टिविटी एरिया, एडवेंचर पार्क इन्होंने नाम दिया है जिसको, तो मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पे। और ये इनका एडवेंचर पार्क है। तो बस ये ही है एडवेंचर पार्क के नाम पे। ये यहाँ पे कुछ रोप्स वगैरह है और इस तरीके के ये दो तीन, बेसिकली बच्चों के लिए ऐसा नहीं है कि स्विंग्स अच्छे वाले हों, स्लाइड्स हों, तो छोटे बच्चे एंजॉय कर सके। तो बच्चों के लिए हार्डली एक दो घंटे में बच्चे यहाँ पे बोर हो जाते हैं। तो इस एरिया के अलावा यहाँ पे और घूमने के लिए कुछ नहीं है, आसपास यहाँ कुछ भी नहीं है कि आप यहाँ आए कहीं जा सके, because ये नीचे मेन रोड से ऊपर पाँच किलोमीटर की दूरी पे है। तो अगर तो आप ऐसे हैं कि जिसको nature बहुत पसंद है, जो बहुत शांति में रहना चाहता है और उसको लाइक दिल्ली एन सी आर की भागदौड़ से दूर रहना है, तो आप यहाँ आ सकते हैं। कपल्स हो, न्यूली मैरिड हो, या आप ऐसे वर्क फ्रॉम होम टाइप आपको यहाँ पे वर्क करना है तो आप यहाँ रह सकते हो। यहाँ बहुत अच्छी शांति है, सुकून है। लेकिन अगर आप बच्चों के साथ आ रहे हो तो मुझे नहीं लगता कि आप यहाँ पे दो दिन तीन दिन स्टे कर पाओगे, क्योंकि बच्चों के करने के लिए कुछ नहीं है और इतना एरिया भी नहीं है कि बच्चे क्रिकेट खेल सकें या भाग सकें। और थोड़ा जैसे आप देख सकते हैं ये पीछे यहाँ पे खुला है, तो आप बच्चों को अकेले नहीं छोड़ सकते, आपको उसका बहुत ध्यान रखना पड़ता है, तो हर वक्त आप भी बिजी रहते हो। तो बस एक इसी चीज़ की यहाँ पे कमी है। बाकी सुकून चाहिए तो बहुत अच्छी जगह है, आप यहाँ आओ, वीकेंड पे दो दिन रुको, स्टे करो, अच्छे से अपना खाओ पियो और आराम करो, that's very good. लेकिन हाँ अगेन वही बच्चों के साथ नहीं। तो हम यहाँ पे कल आए थे, कल मॉर्निंग हम आफ्टरनून में हम यहाँ बारह बजे पहुँचे थे। उसके बाद हमने यहाँ पे फ्रेश हुए, अपना लंच वंच किया, फिर थोड़ी देर यहाँ बच्चे एडवेंचर पार्क में खेले, सो गए। Then शाम को भी यहाँ कुछ खास था नहीं, अब पहाड़ है तो आप देख सकते हैं कुछ भी नहीं है आसपास, पीछे पूरे हिल्स है, तो यहाँ पे अंधेरा बहुत जल्दी हो जाता है। तो वही खाना खाते खाते सब हुआ। और यहाँ पे और I think कल फ्राइडे नाइट था, वीकेंड नहीं था, और यहाँ पे इनके ओनर भी नहीं थे, तो इन्होंने कुछ कुछ अरेंजमेंट नहीं था कि जैसे गेस्ट आए हैं उनके लिए कुछ कुछ भी हो, कोई एक्टिविटी वगैरह कुछ नहीं था यहाँ पे। अब I don't know हमेशा ही ऐसे होता है या ये लोग करते हैं, तो अभी तो फ़िलहाल ऐसा कुछ नहीं था। तो हम एक ही रात रुके हैं। पहले प्लान तो हमारा था कि हम आज रात भी रुकेंगे यहाँ पे और कल यहाँ से हम वापस एन सी आर के लिए निकलेंगे, बट अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, अभी हम यहाँ से निकल रहे हैं। हम लैंड ब्रेकफास्ट करेंगे, फिर हम लोग Lansdowne जाएंगे और हम Lansdowne को कवर करेंगे, जबकि वो हमारे प्लान में नहीं था। हम आए थे थोड़ा अच्छे से कि बच्चे इंजॉय करेंगे, हम लोग थोड़ा रेस्ट करेंगे, बट वो नहीं हो पाया क्योंकि ऐसा कुछ यहाँ पे है नहीं। तो थोड़ी देर में मिलते हैं, आगे का आपको बताते हैं। सो हेलो गाइस, तो जैसे कि मैंने बताया था कि यहाँ पे ज़्यादा कुछ करने को है नहीं, तो अब हम यहाँ से निकल लिए हैं। हमने यहाँ पे एक ही दिन स्पेंड किया और उसमें भी ट्वेंटी फोर आवर्स कंप्लीट नहीं हुए। हम कल साढ़े बारह बजे पहुँचे थे और अभी बजे हैं सुबह के दस नेक्स्ट डे। तो हम यहाँ से निकल लिए हैं। मैं आपको यहाँ का रास्ता दिखाती हूँ, ये कैसा रास्ता है। हम वापस जा तो ये आप देख सकते हैं कि यहाँ का रास्ता कैसा है। पूरा रास्ता मतलब काफ़ी टूटी फूटी सड़क है यहाँ पे और पूरा सिर्फ हिल्स ही हिल्स है। तो ये लगभग चार किलोमीटर का रास्ता जो है वो ऐसा ही है यहाँ पे। तो काफ़ी मतलब और सीधी चढ़ाई है, खड़ी चढ़ाई है। आप देख सकते हैं गाड़ी कितनी हिल रही है। ये बस ये देखिए, ये नीचे का व्यू है। ये बस हम नीचे पहुँचने वाले हैं। ये सारा जो है नीचे का रास्ता है। आ, ये जो है यहाँ से ही आ, इसकी चढ़ाई शुरू होती है। आ, यहाँ पे नीचे एक नदी जा रही है, इसको बोलते हैं खोई नदी। तो यहाँ पे अब हम थोड़ी देर रुकेंगे। हम जाते हुए नहीं रुके थे because हम लोग एन सी आर से डायरेक्ट आए थे तो काफ़ी थकावट हो गई थी। अब हम थोड़ी देर यहाँ रुकेंगे, let's see कैसा है यहाँ पे देखते हैं।
तो अभी हम।
हम जा रहे हैं, ये पुल था तो हम अभी नीचे जा रहे हैं। ये देखिए, ये ऐसा ही रास्ता है पूरा कच्चा। हम यहाँ से आए हैं, यहाँ हमने अपनी गाड़ी खड़ी करी है। अब हम यहाँ से नीचे जा रहे हैं और वो जो है जूम करके दिखाती हूँ, वो नदी है। सो धूप बहुत तेज है अभी यहाँ पे, लेकिन हवा में जो है वो ठंडक है क्योंकि नदी भी है और यहाँ का मौसम तो अच्छा है ही। पूरा पत्थर ही पत्थर है, सो थोड़ा ध्यान से जाना पड़ता है यहाँ पे। ये हम यहाँ आ गए हैं। इधर से इधर से इधर से इधर तनिष्का आराम से। ये पानी ठंडा, ओहो ओ ठंडा पानी, ठंडा पानी। तो यहाँ पे बड़ा अच्छा लग रहा है क्योंकि पानी जो है वो बहुत ठंडा है। मजा आ रहा है तनिष्का, इधर देखो, look, enjoying, leave your dress. बहुत बड़ कहीं नहीं गीली होगी वो।
आ गया। इधर देखो दोनों, पापा की तरफ देख।
वो देखो पापा की तरफ, उधर देखो, उधर उधर पापा की तरफ।
पानी ठंडा है, चाहिए कपड़े गीले हो गए।
तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा था, बच्चों ने काफ़ी इंजॉय किया। एक डेढ़ घंटा कैसे निकल गया पता ही नहीं लगा। और ओवरऑल अच्छी ट्रिप थी ये, काफ़ी मज़ा आया यहाँ पे।
तो आज के वीडियो में इतना ही। आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट्स में बताइएगा। और अगर आप एज अ कपल या as a newly married couple या एज अ आपको लगता है कि आपको दो तीन दिन की शांति चाहिए और आप कहीं घूमना फिरना नहीं चाहते हैं तो आप यहाँ ज़रूर आ सकते हैं। बहुत अच्छी जगह है, बहुत ही शांत जगह है, मतलब nature, फुल ऑन nature है यहाँ पे, माइंड बहुत रिलैक्स हो जाता है। लेकिन अगेन अगर आपके साथ बच्चे हैं और वो उनको कुछ ना कुछ करने को चाहिए, एडवेंचर चाहिए, नई नई जगहें चाहिए, नई नई चीज़ें चाहिए, तो वो यहाँ पे दो तीन दिन नहीं रुक सकते। It's as simple as. तो आपको कैसा लगा वीडियो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा and please like, share and thanks for watching. Bye bye. Say bye bye.
Bye. Bye.
Where are you Tanishka? I can't see you. Where are you? From where are you saying? Where? Say bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
आगे का जो वीडियो है वो सुबह पाँच बजे का शूट है और इसमें आपको पूरा रिसोर्ट देखने को मिलेगा। तो अगर आप पूरा रिसोर्ट देखना चाहते हैं और व्यू एंजॉय करना चाहते हैं तो आप कंटिन्यू कर सकते हैं। Again thanks for watching, keep watching and please subscribe for more videos. Thank you, bye bye.